नमस्कार दोस्तों, sawan ka mahina शुरू हो चुका है और sawan के महीने में Mahadev की पूजा archana बहुत ज़्यादा महत्व रखती है। sawan के महीने में Mahadev खुद धरती पर आकर अपने भक्तजनों की मनवांछित इच्छा पूरी करते हैं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी किस चीज़ें के अर्पण करने से Mahadev जल्दी प्रसन्न होते हैं। सबसे पहले है गेहूं। गेहूं से बने व्यंजन चढ़ाने पर कुटुंब की वृद्धि होती है, साथ ही भक्तों को धन धान्य से संबंधित समस्याएं जल्दी खत्म हो जाती हैं। sawan में शिवलिंग पर मूंग चढ़ाने और मूंग से Shiv puja करने से हर सुख और ऐश्वर्य मिलता है। sawan के किसी भी सोमवार के दिन शिवलिंग पर मूंग अर्पण करें, व्यक्ति को जीवन में प्रत्येक सुख की प्राप्ति होती है। sawan में शिवलिंग पर उड़द चढ़ाने से ग्रह दोष का निवारण होता है और खास तौर पर शनि पीड़ा जल्द ही खत्म हो जाती है और आपको इससे मुक्ति मिलती है। sawan में शिवलिंग पर काले तिल का अर्पण करना अत्यंत ही लाभकारी और भाग्यवर्धक माना गया है। तिलों से Shiv जी की पूजा और हवन करने से हर पाप नष्ट हो जाता है और आपको पापों से मुक्ति भी मिलती है। अरवा चावल शिवलिंग पर अर्पण करने से समस्त सांसारिक कष्टों से जल्द ही छुटकारा मिलता है। कच्चे चावल अर्पित करने पर कलह से मुक्ति और शांति मिलती है। इतना ही sawan में शिवलिंग पर कच्चे चावल चढ़ाने से पति पत्नी के विवाद जल्द ही खत्म हो जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार sawan की सोमवारी को संध्या के समय शिवलिंग पर चने की दाल चढ़ाने से श्रेष्ठ जीवन साथी प्राप्त होता है और भोलेनाथ की कृपा परिवार पर बरसती रहती है। ये थे दोस्तों कुछ ऐसे अनाज जिनका उपयोग करके आप Mahadev को प्रसन्न कर सकते हैं और मनवांछित फल पा सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।
ॐ मङ्गलम् ओंकार मङ्गलम्।
ॐ मङ्गलम् ओंकार मङ्गलम्।